नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ। आज हम डिस्कस करने वाले हैं जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें हम Current अफेयर के भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक फटाफट से पहुँच जाए। तो चलिए वीडियो की जो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? ऑप्शन है कांस्य युग, नवपाषाण युग, पूरा पाषाण युग या लौह युग। आपको फटाफट से राइट आंसर चूज करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कांस्य युग की। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? ऑप्शन है 1935, 1942, 1901 या 1921 में। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी 1921 में, जो दयाराम साहनी ने की थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है। ऑप्शन है ऋग्वेद, उपनिषद, यजुर्वेद या सामवेद। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी सामवेद। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर फोर, पुराणों की संख्या कितनी है? ऑप्शन है 18, 19, 20 या 21। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 18। ठीक है, पुराणों की संख्या हमारे पास 18 है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर फाइव है, अस्तो मा सद्गमय कहाँ से लिया गया है? ऑप्शन है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या अथर्ववेद। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ऋग्वेद से लिया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा गया है? ऑप्शन है ग्रामक, भोजक, ज्येष्ठ या ग्रामपति। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भोजक, जिसे हम ग्राम भोजक भी कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर सेवन, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? ऑप्शन है अजात शत्रु द्वारा, कालाशोक द्वारा, उदयन द्वारा, कनिष्क द्वारा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उदयन द्वारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, जातक किसका ग्रंथ है? ऑप्शन है वैष्णव, जैन, बौद्ध या शैव।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बौद्ध। ठीक है, बौद्ध का ग्रंथ है जातक। ठीक है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर नाइन, बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? ऑप्शन है स्वर्णगिरी, तक्षशिला, उज्जैन या वैशाली। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तक्षशिला। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर टेन, मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? ऑप्शन है पण, तोल, कांकड़ी या दिनार। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर इलेवन, महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की? ऑप्शन है कुंडग्राम, पावा, वैशाली, वाराणसी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पावा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सूर्य के मध्य भाग को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है समताप मंडल, प्रकाश मंडल, वर्ण मंडल या स्थल मंडल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रकाश मंडल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? ऑप्शन है हेनसांग, मैगस्थनीज, इति सिंह या फायान। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मैगस्थनीज ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नाट्यशास्त्र की रचना किसने की? ऑप्शन है वसुमित्र, अश्वघोष, भरतमुनि, वात्स्यायन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भरतमुनि ने नाट्यशास्त्र की रचना की थी। चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी? ऑप्शन है ब्राह्मी, नंदनागरी, शारदा, खरोष्ठी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी खरोष्ठी। ठीक है, नेक्स्ट है कुछ Current affairs के क्वेश्चन, जो है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त अभ्यास वज्र प्रहार कहाँ संपन्न हुआ था? ऑप्शन है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, इनमें से कोई नहीं।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश में, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हिमाचल प्रदेश के लिए केंद्र सरकार ने कितने करोड़ रुपए ड्रग फार्मा पार्क को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन है हज़ार करोड़, एक हज़ार सौ करोड़, बारह सौ करोड़, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बारह सौ करोड़, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर एटीन है, हाल ही में इंटरनेशनल एस्ट्रॉयड डे कब मनाया गया? ऑप्शन है उनतीस जून, तीस जून, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर डबल हो गया है, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उनतीस जून को मनाया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, हिमाचल प्रदेश के लाहौल में चिट्ठियां पहुंचाने के लिए हर रोज़ करीब बत्तीस किलोमीटर पैदल चलने वाले किस पोस्टमैन को डाक विभाग का प्रतिष्ठित मेघदूत पुरस्कार मिला है? ऑप्शन है जयचंद, प्रेमलाल, बिहारी लाल, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रेमलाल जी को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हिमाचल प्रदेश डाक विभाग के किस योजना के तहत डाक टिकट संग्रहण में रुचि रखने वाले मेधावी विद्यार्थी को छात्रवृत्ति देने का प्रावधान किया है? ऑप्शन है हिम केयर योजना, दीनदयाल स्पर्श योजना, मुख्यमंत्री स्टार्टअप योजना, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दीनदयाल स्पर्श योजना के तहत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है ट्वेंटी वन, हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले के ढालपुर मैदान में चल रहे रेड क्रॉस मेले के दौरान करवाई गई वॉकथॉन प्रतियोगिता में पहला स्थान किसने हासिल किया है? ऑप्शन है हरिचंद वर्मा, दीपक वर्मा, संजय वर्मा, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हरिचंद वर्मा ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हाल ही में स्वतंत्र भारत के प्रथम मतदाता श्याम शरण नेगी ने एक जुलाई को अपना कौन सा जन्मदिन मनाया? ऑप्शन है एक सौ दोवां, एक सौ तीनवां, एक सौ पाँचवां। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक सौ पाँचवां जन्मदिन मनाया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है ट्वेंटी थ्री, हाल ही में अंजलि ने दियो टिब्बा फतेह किया, इनका संबंध प्रदेश के किस स्थान से है? ऑप्शन है धर्मशाला, हमीरपुर, सोलन, इनमें से कोई नहीं।
इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए धर्मशाला से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है 24, हाल ही में single use plastic buy back योजना को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? ऑप्शन है उड़ीसा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर 25, जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। हाल ही में नारी को नमन योजना किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? ऑप्शन है उड़ीसा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश ने। तो यह थे आज की वीडियो के 25 महत्वपूर्ण सवाल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।